कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो के माध्यम से पंच कोशों के ऊपर विस्तार से चर्चा की थी। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो पहले उस वीडियो को देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखें, तब आपको इस वीडियो में क्या बताया जा रहा है वह ठीक प्रकार से समझ में आएगा। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, पहले जाकर उस वीडियो को देखें उस लिंक के माध्यम से, उसके बाद वापस आकर इस वीडियो को देखें। इस वीडियो में हम पंचकोशों को एक दूसरे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे, या आज की वीडियो का यह विषय भी रखा जा सकता है कि पंचकोश केवल मनुष्य जीवन में या मनुष्य देह में ही संभव हैं। किस प्रकार हैं उसको एक एक कोश को करके और अन्य योनियों को साथ में लेकर के चल के समझना पड़ेगा। सबसे पहले चर्चा करेंगे अन्नमय कोश की, नीचे से ऊपर की ओर चलेंगे जैसे पिछली वीडियो में हमने चर्चा की थी। सबसे पहला अन्नमय कोश। अन्नमय कोश के अंदर वह आते हैं जो हर समय अन्न के साथ, अन्न अर्थ भोजन के साथ ही जुड़े हुए हैं। जिस प्रकार से पेड़ पौधे, ये जो पेड़ पौधे हैं इन्हें 24 घंटे ही भोजन चाहिए होता है। एक पल भी यह अगर भोजन से दूर हुए तो तुरंत इनके जीवन के ऊपर संकट आने लग जाता है। पेड़ पौधों का क्या भोजन है? पानी और मिट्टी। यदि किसी पौधे की जड़ को हम मिट्टी से अलग कर दें तो कुछ ही सेकंड्स के अंदर या कुछ ही मिनट के अंदर उसके पूरे पत्ते मुरझा जाते हैं और कुछ ही देर में वह पौधा मर जाता है। इसका अर्थ के पेड़ पौधे 24 घंटे अन्न के ऊपर ही निर्धारित हैं या अन्न से 24 घंटे ही उनको ऊर्जा प्राप्त हो रही है। परंतु मानव जीवन में हर एक कोश को जितने भी अभी आने वाले, इसके अलावा आगे आने वाले तीन और कोशों की हम चर्चा करेंगे, पांचवें अंतिम आनंदमय कोश को छोड़कर। तो इन पहले चार कोशों की जो तुलना हम कर रहे हैं अलग-अलग योनियों के अनुसार, उसके साथ में मनुष्य को अपने ध्यान में रखकर चलेंगे। परंतु मनुष्य के साथ ऐसा नहीं होता। हम एक भोजन करते हैं और उसके बाद दूसरा भोजन हमें लगभग छः से लेकर आठ घंटे के बाद ही चाहिए होता है। तो पेड़ पौधे जो हैं वह 24 घंटे ही भोजन के साथ जुड़े हुए हैं। यह पहला कोश। अब इसके अंदर दूसरा एक कोश जुड़ जाता है जो है प्राणमय कोश।
इसके अंदर वह जीव आ जाते हैं जो बहुत ही सूक्ष्म हैं, जो कई बार हमारे पैरों के नीचे आकर मर जाते हैं या हमें अपनी आंखों से दिखाई भी नहीं पड़ते। बहुत सूक्ष्म जीव प्राणमय कोश के अंतर्गत आ जाते हैं। अब इनमें दो कोश, अन्नमय कोश, अन्नमय कोश इसलिए क्योंकि वह भोजन से भी जीवित रह रहे हैं, उनको भोजन की भी आवश्यकता है। वो अन्य अपने से छोटे-छोटे जीवों को खाकर जीवित रहते हैं या पत्तियों को खाकर जीवित रहते हैं। और प्राणमय कोश वह अपनी इच्छा से हिल डुल सकते हैं। बहुत छोटे-छोटे जीव कई बारी हमें दिखते हैं चलते हुए। प्राणमय कोश वह अपनी इच्छा से या स्वयं ही चल भी पा रहे हैं। परंतु अब यदि पहले पेड़ पौधों की जो हमने चर्चा की थी उनकी चर्चा करें तो पेड़ पौधे अपनी इच्छा से नहीं हिल पाते, वायु के कारण वह हिल पाते हैं। परंतु वह जीव जो प्राणमय कोश के अंतर्गत आ जाते हैं, आनंदमय और प्राणमय कोश के अंतर्गत दो कोश जिनके अंदर जुड़ जाते हैं, वह अपनी इच्छा से हिल डुल सकते हैं। अब इन दो कोश के अंदर तीसरा कोश भी जुड़ जाता है और वह है मनोमय कोश। अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश। मनोमय कोश, मन का अर्थ इंद्रियां, इसके अंदर वह आते हैं जिनमें इंद्रियां भी शामिल हो जाती हैं, वह जीव जिनमें इंद्रियां भी आ जाती हैं, अर्थ वह देख सकते हैं, सुन सकते हैं या आवाज़ निकाल सकते हैं या किसी चीज़ को अनुभव कर सकते हैं। कोई भी एक इंद्री या एक से अन्य इंद्रियां उनके साथ जुड़ जाती हैं, मनोमय कोश उनके साथ जुड़ जाता है। तो ऐसे जीव उदाहरण के रूप में यदि समझें तो मच्छर। और अब इन तीन कोशों के अंदर चौथा कोश भी जुड़ जाता है, वह है विज्ञानमय कोश, अर्थ ज्ञान। इसके अंदर वह जीव आते हैं जिनके अंदर बुद्धि भी आ जाती है। वह अन्न के साथ भी जुड़े हैं, प्राण के साथ भी जुड़े हैं, उनमें इंद्रियां भी हैं और चौथी चीज़ और शामिल हो गई है बुद्धि। इसके अंदर लगभग सभी पक्षी आ जाते हैं और अनेक पशु भी आ जाते हैं, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, शेर, चीता, हाथी, अनेक प्रकार के इसके अंदर बहुत सारे पशु पक्षी और जानवर आ जाते हैं जो जिनके अंदर ज्ञान आ जाता है, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना, किससे बच के चलना है, क्या चीज़ उनके लिए हितकारी है, क्या अनुकूल है, क्या प्रतिकूल है, क्या खाना है, अपने भोजन की व्यवस्था करना, अपने बच्चों के भोजन की व्यवस्था करना, उनके रहने की व्यवस्था करना, उनको अनेक प्रकार की समस्याओं से बचाना, जो कई बारी हम कहानियों में देखते या सुनते हैं। तो इसके अंतर्गत वह जीव आ जाते हैं चार कोशों के अंतर्गत जिनके अंदर बुद्धि भी जुड़ जाती है। और इसके बाद इन चार कोशों में पांचवा कोश जुड़ जाता है जो है आनंदमय कोश, और इसके अंदर केवल मनुष्य ही आते हैं, क्योंकि मनुष्य सात्विक क्रियाकलापों के माध्यम से, योग के माध्यम से अपनी प्रवृत्ति को सात्विक बनाकर आन, आनंदमय कोश की साधना करके आत्मा का आत्म साक्षात्कार कर सकता है, योग की अवस्था को प्राप्त हो सकता है। पंचकोश केवल मानव शरीर में या मानव जीवन में ही संभव है, क्योंकि हम अन्न के साथ भी जुड़े हैं, हमें अन्न भी चाहिए जीवित रहने के लिए, प्राण भी चाहिए, मन, इंद्रियां भी हैं हमारे पास कोई कार्य करने के लिए या किसी ज्ञान को अर्जित करने के लिए। हमारे पास ज्ञान भी है, किसी भी कार्य को करने के लिए बुद्धि निर्णय ले सकती है। और पांचवा, आनंद की अवस्था तक भी केवल हम ही मनुष्य जीवन में ही पहुंचा जा सकता है। आनंद की अवस्था वह अवस्था जहां पर हानि, लाभ, सुख, दुख, यश, अपयश, मान, बेइज्जती, इन सब चीज़ों से ऊपर उठ के एक वह अवस्था जहां पर केवल शांति का अनुभव सत्व गुण के साथ जुड़ा जा सकता है, वह अवस्था आनंद की अवस्था जो योग के माध्यम से संभव है। तो ये इस वीडियो में हमने प्रयास किया इस बात के ऊपर चर्चा करने का कि पंचकोश केवल मानव जीवन में ही संभव हैं, मानव को ही पंचकोशों का सिद्धांत या पंचकोश उपलब्ध हैं। आने वाले कुछ वीडियोस में चर्चा करेंगे कि और गहराई से पंचकोशों के सिद्धांत को समझ पाएँ और इसकी चर्चा कर पाएँ।